किसी भी मूवी के ट्रेलर में अगर हमें कोई ऐसे सीन देखने को मिलते हैं जो कि हमें मूवी में देखने को नहीं मिले, तो सारे के सारे फैंस को लगता है कि वो सीन डिलीट कर दिया गया, बट एक्चुअली में ऐसा नहीं होता। मूवीज़ का ये बहुत बड़ा सीक्रेट है कि अगर आपको ट्रेलर में कोई सीन दिखाया जाए और वो सीन मूवी में नहीं दिखाया जाए, इसका मतलब यह है कि वो शूट ही इसलिए किया गया था ताकि आपको मिसगाइड किया जा सके, ताकि आपको धोखे में रखा जा सके और ताकि आपको बेवकूफ़ बनाया जा सके। ये करते हैं डायरेक्टर्स, और ये डायरेक्टर्स बहुत बार कर चुके हैं। हमारे साथ तो बहुत बार हुआ है, और हमारे साथ मतलब MCU fans के साथ में। अवेंजर इन्फिनिटी वॉर और अवेंजर endgame के अंदर इतने सारे डिलीटेड सीन्स थे कि उनकी एक सेपरेट वीडियो भी बनाई जा सकती है। और आज ही हमारे सामने कुछ अमेजिंग से डिलीटेड सीन आए हैं जो कि इंक्लूड करते हैं आयरन मैन को और डॉक्टर स्ट्रेंज को। अवेंजर इन्फिनिटी वॉर के अंदर हमने एक सीन में देखा कि एबनी मॉ और डॉक्टर स्ट्रेंज की लड़ाई होती है। उसके बाद एबनी मॉ उसको उठाकर ले जाता है अपनी शिप पर, जहां से वो उसको ले जा रहा होता है, टॉर्चर कर रहा होता है। इस सीन में ओरिजिनली फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला कि किस तरह से स्पाइडरमैन और आयरन मैन मिलकर उसको बचाते हैं, और ये सीन बहुत ही एपिक था। लेकिन अगर मैं आपको ये बोलूँ कि ये सीन कुछ और होने वाला था तो आप यकीन नहीं करेंगे। बेसिकली ये सीन के अंदर कुछ ऐसा होने वाला था कि डॉक्टर स्ट्रेंज के पास आयरन मैन का सूट आ जाता और वो पूरे के पूरे सूट को पहन लेता, उसके बाद वो एबनी मॉ को हरा देता। ये सीन बहुत ही अमेजिंग हो सकता था, बट डायरेक्टर्स ने चूज किया कि ये सीन हम उसमें से हटा देंगे। पता नहीं उन्होंने ऐसा क्यों किया। इस सीन के अंदर हम देख सकते हैं कि टोनी स्टार्क अपने जो सूट है उसको गाइड करता, अपने सूट को उसके पास भेजकर वहां पे बोलता कि आप डॉक्टर स्ट्रेंज के अराउंड सूट को फॉर्म अप कर लो। यहाँ पे हम देख सकते हैं इस सीन के अंदर जिसमें सब कुछ लिखा हुआ है, कैमरे के अंदर ये सीन शूट भी हुआ था। अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा ये उसी शिप का सीन है। यहाँ पे टोनी स्टार्क ने कोई भी सूट नहीं पहना है, लेकिन यहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज ने सूट पहन रखा है। और इस सूट में खास बात यह है कि इसके अंदर उसका जो आई ऑफ अगोमोटो है वो आर्क रिएक्टर की तरह काम कर रही है। तो बहुत ही अमेजिंग होता है ये सीन देखने को, अगर हमें मिलता तो बहुत ही मजा आया था, लेकिन हमें फाइनली ये सीन नहीं देखने को मिला। साथ ही साथ ये जो सीन था ये गाइज यहीं पे खत्म नहीं होने वाला था। इस सीन में जो आयरन मैन का आर्मर है वो तो डॉक्टर स्ट्रेंज पहनता ही पहनता, लेकिन जो क्लोक ऑफ लेविटेशन है वो पहनता हमारा टोनी स्टार्क, और उसकी कॉन्सेप्ट आर्ट आपके सामने ही है। कॉन्सेप्ट आपके साथ में अगर मैं बात करूँ टोटल फिल्म के अंदर, तो इसके अंदर कुछ शूटिंग तो ज़रूर हुई थी, इस बारे में हमें ऑलरेडी पता है। रॉबर्ट डाउनी जूनियर की ये सेट फोटो हमारे सामने आई थी जिसमें उन्होंने क्लोक ऑफ लेविटेशन पहन रखा है और बहुत ही वो खुश लग रहे हैं। Look at a smile. तो मुझे तो ये सीन बहुत अच्छा लगता अगर इन्फिनिटी वॉर के अंदर हमें देखने को मिलता, बट फाइनली हमें ये सीन देखने को नहीं मिला, which is okay. हमें जो मूवी देखने को मिली वो भी अच्छी थी, बट कहीं ना कहीं ऐसा भी मन करता है कि अगर डिलीटेड सीन देखने को मिलता तो बहुत ही मजा आ जाता। अब अगर हम बात करते हैं एंड गेम के डिलीटेड सीन्स के बारे में। एंड गेम के अंदर हमने देखा कि एंड में टोनी स्टार्क को करने पड़ी स्नैप सारे के सारे यूनिवर्स को बचाने के लिए, लेकिन उस स्नैप के बाद में हुआ क्या? अवेंजर इन्फिनिटी वॉर में हमने देखा था कि थानोस जब स्नैप करता है तो वो पहुंच जाता है सोल वर्ल्ड के अंदर, जहां पर उसको उसकी बेटी मिलती है, यानी वो जिससे सबसे ज़्यादा प्यार करता है वो उसको मिलती है और उनकी बातचीत होती है। ये सेम शूट किया गया था सीन टोनी स्टार्क के साथ में, और हमें देखने को मिली थी एक ओल्डर मॉर्गन स्टार्क। यहाँ पे हम देख सकते हैं कैथरीन लैंगफोर्ड का कैरेक्टर, जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई थी, आप जाके देख सकते हैं।
Katherine Langford यहाँ पे प्ले कर रही है मॉर्गन स्टार्क बड़ी वाली, और यहाँ पर टोनी स्टार्क उसको मिलता है। ये सीन उन्होंने डायरेक्टली कट कर दिया मूवी से। हम देख सकते हैं जो सेटिंग है सीन की बहुत ही अमेजिंग है, और ये वही टेंट है जो कि हमने थोड़ी देर पहले देखा था मूवी के अंदर। हमें यहीं पे सीन देखने को मिलता है। साथ ही साथ I love you 3000 वाली मोमेंट भी होती है। ये सीन बहुत ही अच्छा था। लेकिन अगर डायरेक्टर्स की माने, जो एंड एंथनी रूसो की माने, तो उन्होंने इस सीन को जानबूझ के कट किया मूवी से, क्योंकि जब उन्होंने ये मूवी लोगों को दिखाई थी, यानी मूवी जब स्क्रीनिंग में चल रही थी और सारे लोग इसको मूवी को देखने जा रहे थे, तो लोगों ने बोला कि हमें बड़ी वाली मॉर्गन स्टार्क के साथ में कोई भी इमोशनल कनेक्शन लग रहा नहीं है और हमें ये सीन अच्छा नहीं लग रहा। मोस्टली 90% जो लोग थे जिन्होंने अवेंजर endgame को स्क्रीनिंग में देखा, जिसके अंदर ये सीन इंक्लूडेड था, उन्होंने कहा कि हमें ये सीन पसंद नहीं आया है और हमें कोई भी कनेक्शन नहीं लग रहा है मॉर्गन स्टार्क से। तो इसलिए एंथनी एंड जो रूसो ने ये डिसाइड किया कि ये मूवी के कनेक्शन को हमें काटना पड़ेगा और इस सीन को यहाँ से हटाना पड़ेगा।
Can happen at the end of a film this big is you can have ending after ending after ending, and it starts to feel like the movie's never going to end. And then the endings, when you have too many sequences in a row, you can dilute the value of each one of them.
तो ये बन गया हमारे लिए एक और डिलीटेड सीन। इस मूवी के डिलीटेड सीन को हटाने का एक और रीज़न ये भी था कि वो चाहते थे कि टोनी स्टार्क का जो आर्क है, स्टोरी आर्क है, वो स्नैप के साथ ही खत्म हो जाए, लेकिन उसके बाद भी अगर वो कुछ दिखाते तो शायद उनकी स्टोरी के साथ में वो जजमेंट नहीं हो पाता प्रॉपरली, इसलिए उन्होंने इस सीन को कट कर दिया और ये बन गया आयरन मैन का अवेंजर endgame का एक और अमेजिंग डिलीटेड सीन। तो गाइज यही थे जो मुझे लगे डिलीटेड सीन्स आपको बताने के लिए। अब आयरन मैन का और डॉक्टर स्ट्रेंज का डिलीटेड सीन आपने देख लिया, इन्फिनिटी वॉर और अवेंजर endgame का। अगर आपको कोई और डिलीटेड सीन भी पता हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ताकि मैं उन पर वीडियो बना सकूं। Thank you so much for watching this video guys. मैं हूं sachin nigam, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो के अंदर। Bye guys, take care, love you all and have a great amazing day.